Very good morning to all of you. सभी लोग फटाफट लाइव आ जाइए। चलिए सभी लोग फटाफट लाइव आइए, क्लासेस का टाइम हो गया है। आपको पता है कि मैं अभी दिल्ली स्टूडियो में पहुंच गया हूं और ये दिल्ली स्टूडियो से भी आप लोग का लाइव हो रहा है। तो चलिए फटाफट सभी लोग लाइव आइए। उसके बाद इस सेशन को शुरुआत करते हैं। सभी लोग एक बार कंफर्म कर दीजिएगा कि मेरा ऑडियो और वीडियो आप तक क्लियर पहुंच रहा है या नहीं। ऑडियो और वीडियो आप तक क्लियर पहुंच रहा है या नहीं, फटाफट सभी लोग कमेंट करेंगे। जितने भी स्टूडेंट हैं या स्टूडेंट नियो हैं, सभी लोग फटाफट कमेंट कीजिएगा। सभी लोग, मैं एक बार आप लोग का कमेंट को देख लूँ कौन कौन बच्चा प्रेजेंट हो चुका है। Supriya, Rocky, Roshan, Gunja, Krishna, future doctor, Neha Raj, Madhu Thakur, Uttam, Roshni, Angel, Priya, Shivnath Roy, trick की दुनिया, भारती, प्रीति कुमारी, सनुजा, सुजाता। चलिए Rishu Ranjan, Neetu Kumari, Chandni, future doctor, Neha Raj, Dimple, Gudiya, Sujata, Preeti, Supriya, Roshan, Madhu Thakur, सब लोगों को good morning, very good morning to all of you. सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर करके अपना अपना अटेंडेंस लगा लीजिए। आज होने वाला है फिजिक्स का, जैसा कि आपको मैं बोला था कि आफ्टर फिजिक्स का जैसे ही आपका सिलेबस कंप्लीट होगा उसके बाद आपको चार क्लास से चैप्टर वाइज सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल कराया जाएगा। तो आज फिजिक्स में हम लोग जो देखने वाले हैं बाबू, वो फिजिक्स में आज जो देखने वाले हैं लाइट चैप्टर का, लाइट चैप्टर का न्यूमेरिकल हम लोग देखने वाले हैं। इससे पहले जो आपका फर्स्ट जो न्यूमेरिकल का क्लासेज हुआ था वो हुआ था टाइम, वर्क और जो है ना वर्क पावर और एनर्जी, वर्क पावर और एनर्जी का हुआ था। आज ये सेकंड, ध्यान से सुनिएगा, ये क्लास नंबर टू है, ये क्लास नंबर टू है न्यूमेरिकल का। तो आज होने वाला है लाइट चैप्टर का कंप्लीट, लाइट चैप्टर का कंप्लीट रिवीजन। मैं आपको क्लासेस में भी, आपको टेलीग्राम में भी कन्वे कर दिया था कि आप सभी लोग रिवीजन करके जरूर आइएगा, तभी आज न्यूमेरिकल को गर्दा उड़ाना है, तभी आज न्यूमेरिकल को क्या होना है, गर्दा उड़ाना। तो सभी लोग I hope पहुंच गए हैं और मुझे जैसा दिख रहा है चंचला स्टूडेंट व्लॉग, संध्या, माही रानी छुटकी भी आ गई है, दीपक, वर्षा।
चलिए, चांदनी, मधु ठाकुर, प्रिया, अरे वाह क्या बात है, सब लोग मजे में हो ना, सब लोग मजे में हो ना, किसी तरह की टेंशन और परेशानी नहीं ना है। एक बार बताना बाबू, आप लोग का एग्जाम का फॉर्म का डेट भी लगभग अब जो है ना आने वाला है, क्योंकि बेवफा सनम आप लोग के साथ भी बेवफाई करने की पूरा ठान रखा है। तो बेवफाई का बदला अपने कलमों से देना है, अपने स्टडी से देना है, अपने मेहनत से देना है। और ये बेवफाई कोई नहीं, आपका बोर्ड बीसीईसी ही करेगा आप लोगों के साथ। तो वो बेवफाई का बदला चकनाचूर कर देना है, वो अपनी मेहनत और अपनी काबिलियत के दम पे जो पढ़ा है उसी के बदौलत है ना। तो चलिए हम लोग आज का सेशन को शुरुआत करते हैं लाइट चैप्टर से। लाइट का न्यूमेरिकल आज सिर्फ और सिर्फ देखो चार क्लास में मैं बोला था जिसमें सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल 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 होने वाला है। एक चीज मैं आपको बता दूं, मैथ का जो शाम का इवनिंग का छह तीस में जो क्लासेस होता है, मैथ का इवनिंग छह तीस में जो क्लासेस होता है, उसमें आज जो चैप्टर न्यू चैप्टर स्टार्ट होगा लॉग का होगा, लॉगरिथम का, ठीक है ना, क्योंकि लॉगरिथम से फाइव मार्क्स का कंफर्म क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है ना, फाइव मार्क्स का कंफर्म क्वेश्चन लॉगरिथम से पूछा जाता है। तो वो चीज हम लोग को ध्यान में रखते हुए चलना, क्योंकि यही सब छोटा छोटा टॉपिक से करके आपके क्वेश्चन बनते हैं। वो अगर स्किप कर जाते हो तो समझो कि एग्जाम में जो है ना अच्छा रैंक नहीं ला पाओगे फिर, ठीक है, अच्छा रैंक नहीं ला पाओगे। डॉक्टर सोनी का कहना है सर जी मेरा नंबर काहे नहीं लेते हैं, नंबर तो लेवे करते हैं, काहे का टेंशन लेते हो, ठीक है ना। चलो बोल रही है रसगुल्ला से वीडियो को लाइक करो। तो हाँ, और ध्यान से सुनना बाबू, आप लोगों के लिए जल्द ही crash course, crash course launch होने जा रहा है। उसके बाद जो है ना, क्रैश कोर्स के बाद आपका ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज भी जल्द ही लॉन्च हो जाएगा, ठीक है ना, ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज भी जल्द ही लॉन्च हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन को शुरुआत करते हैं। जो स्टूडेंट अभी तक सफलता बैच को ज्वाइन नहीं किया है वो जल्द से जल्द पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन नंबर पे कॉल करके फटाफट सफलता बैच को ज्वाइन कर लो। आपको जब क्रैश कोर्स स्टार्ट होगा उसमें भी इनरोलमेंट मिल जाएगा, तो आपका डबल फायदा हो जाएगा, ठीक है ना। जो सोच रहा है कि मैं क्रैश कोर्स ज्वाइन करूंगा तो उस वो स्टूडेंट आज ही ज्वाइन कर लो, अभी ज्वाइन कर लो, तब उसको क्रैश कोर्स में भी इनरोलमेंट मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन को शुरुआत करते हैं। काफी इंपॉर्टेंट सेशन है। जो स्टूडेंट जो है ना एप्लीकेशन से ज्वाइन करना चाहते हैं, प्ले स्टोर से Study India Adda का ऑफिशियल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज का सेशन मैं आपको बता दूं, फी जो अभी ऑफर में चल रहा है polytechnic का फी है आपको थ्री नाइन नाइन नहीं फोर नाइन नाइन है। paramedical का फी है आपको फाइव फोर नाइन, iti का फी है आपको three nine nine, three, three nine nine नहीं टू नाइन नाइन। तो सभी लोग जल्द से जल्द ज्वाइन कर लो और ऑफर का मजा उठाओ। अब सभी लोग एक बार कमेंट करो कि अभी आप लोग लाइट चैप्टर को फोड़ने वाले हो कि नहीं। सब लोग रिवीजन करके आए हो नहीं जी? क्योंकि जैसे ही क्वेश्चन आपको दिखेगा सब गर्दा मचा देना है, सभी लोग का जो है ना गर्दा मचा देना है। एक बार सभी लोग बताइए, सभी लोग बताइए फटाफट। गणेश के पापा, अच्छा जी गणेश के पापा भी आ गए। सब लोग एक बार कंफर्म कीजिए, are you ready? Question को लाया जाए, क्वेश्चन को झलक दिखलाया जाए, आप लोग तैयार हैं? सब लोग वीडियो को लाइक और शेयर करके एक बार कंफर्म करें, आप लोग तैयार हैं या नहीं, आप लोग तैयार हैं या नहीं, सभी लोग कमेंट करें फटाफट। आप लोग तैयार हैं? क्वेश्चन को लाया जाए। चलिए तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके टुनटुना में दिखने लग गया होगा। फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के टुनटुना में दिखने लग गया होगा। तो चलिए दो मिनट का समय दिया गया है, तो सभी लोग अपना टुनटुना में देखिए, क्वेश्चन को पढ़िए और फटाफट जवाब दीजिए। चलिए चलो फटाफट। वास्तविक प्रतिबिंब पाने के लिए एक वस्तु 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण से 30 सेंटीमीटर डिस्टेंस पे रखा जाता है, तो दर्पण के प्रतिबिंब का दूरी क्या होगा? फटाफट जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। दर्पण के प्रतिबिंब का दूरी क्या होगा? जल्दी आंसर दीजिए सभी लोग फटाफट। एक्समैन बैन सिंह का करेक्ट आंसर आ गया सिक्सटी, वेरी गुड। प्रीति का भी करेक्ट आंसर आ गया, प्रीतिया का भी करेक्ट आंसर आ गया, अभिषेक पोदार का भी करेक्ट आंसर आ गया, दीपक कुमार यादव, शनि वर्मा, संध्या, शनि वर्मा विलॉग, सब लोगों का करेक्ट आंसर आ गया। क्या बात है, लगभग छह से सात क्लास में पूरा थ्योरी और न्यूमेरिकल और क्वेश्चन को हम लोग इस चैप्टर का देखे थे। आज जो है ना, देखो बाबू, आपको जो स्पेशल चैप्टर का न्यूमेरिकल करवाया जा रहा है उसी चैप्टर का जहां से न्यूमेरिकल आने की पॉसिबिलिटी 99.999% है, ठीक है ना। चलिए फटाफट। सिक्सटी सिक्सटी सिक्सटी, अरे वाह, तुम लोग तो न्यूमेरिकल का ज्ञानी बन गए हो, तुम लोग न्यूमेरिकल का ज्ञानी बन गए हो। Maximum student have done the correct answer is 60 centimetre, option A is the correct answer. Very good. चलो यही उम्मीद भी था आप लोगों से और आपने उस उम्मीद को जो है ना कायम करते हुए रहा। देखो बाबू, वास्तविक प्रतिबिंब, देखो कोई भी न्यूमेरिकल बनाने के लिए सबसे आसान होता है बाबू, मैथ से भी आसान न्यूमेरिकल होता है। बहुत लोग न्यूमेरिकल को हार्ड इसीलिए बना देते हैं क्योंकि मन में सोच लेते हैं ये तो न्यूमेरिकल है, कहा ये न्यूमेरिकल हमारे बस की बात नहीं है। वही से न्यूमेरिकल समझ लेता है कि इसको अब डरावो, इतना डरावो कि इससे ये बन ही ना पाए, ठीक है ना, इसीलिए आपसे न्यूमेरिकल नहीं बन पाता। जो ठान लेता है ये तो इजी है, हम तो इसको फोड़ डालेंगे, आराम से क्वेश्चन को बना लेगा। देखो बाबू क्या है, वास्तविक प्रतिबिंब पाने के लिए एक वस्तु 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले कौन सा दर्पण है बाबू, तो अवतल दर्पण है। 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया तो प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात करना है, दर्पण के प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात करना है। यानी बाबू आपको दर्पण का फॉर्मूला आप लोग को करवाए थे, वन बाई एफ बराबर one by U plus one by V, यही करवाए थे ना। अब बात करना है दर्पण अवतल दर्पण है, दर्पण अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी क्या होगा बाबू, अवतल दर्पण का फोकस दूरी हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है, यानी माइनस क्या हो जाएगा, 20 सेंटीमीटर हो जाएगा, माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। यू का वैल्यू यानी वस्तु, वस्तु की दर्पण से दूरी कितना हो जाएगा, तो ये भी जो है यू अवतल दर्पण है तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, यानी माइनस बीस सेंटीमीटर हो जाएगा। भी क्या है, तो भी हमको वस्तु से प्रतिबिंब की दूरी निकालना है, तो ये बस इसको निकालना है, इसको भाट कर देते हैं क्योंकि ये हमको निकालना है। सब वैल्यू को इसमें पुट कर दो रसगुल्ले, जितने भी आदमी हो सब इसको पुट करो, यानी वन बट्टा माइनस बीस हो जाएगा बराबर वन बट्टा सॉरी यू का वैल्यू माइनस तीस है ना, सॉरी तीस है, यू बराबर वन बट्टा माइनस तीस हो जाएगा प्लस वन बट्टा क्या हो जाएगा, भी हो जाएगा, वन बट्टा भी हो जाएगा, यानी वन बट्टा भी बराबर हो जाएगा वन बट्टा बीस हो जाएगा प्लस वन बट्टा तीस हो जाएगा, ये माइनस में रहेगा। ये दोनों का कुछ नहीं करना है बाबू, एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए तो क्या हो जाएगा, साठ हो जाएगा, बीस तेरी के साठ हो जाएगा और तीस दूनी के साठ हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं रसगुल्ला, जल्दी जल्दी बताओ सब लोग। यानी वन बाई भी बराबर माइनस दो प्लस वन यानी माइनस वन बटा सिक्सटी हो जाएगा, तो भी बराबर क्या हो जाएगा, माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर हो जाएगा, भी बराबर माइनस सिक्सटी सेंटीमीटर हो जाएगा। यानी ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा रसगुल्ला। समझ में आया कि नहीं? समझ में आया कि नहीं? ये क्वेश्चन paramedical और polytechnic में धुआं मचा देता है जी। इतना पूछता है कि इतना पूछता है, बिहार वालों का फेवरेट क्वेश्चन, ठीक है ना। कभी अवतल दर्पण से पूछ देगा, कभी उत्तल दर्पण से पूछ देगा, दो चीज दिया हुआ रहेगा, तीसरा निकालना रहेगा, ठीक है ना। आगे बढ़े, आगे बढ़े कि नहीं? जल्दी बताबो, जल्दी बताबो सब लोग। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट आंसर देना रसगुल्ला। सब क्वेश्चन सिलेक्टेड है, मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। यहाँ पे जो भी क्वेश्चन करवाया जाता है लगभग छह से सात बुक का कलेक्शन से करवाया जाता है, तभी लोग टॉप करते हैं। अगर कोई जो है ना, अगर कोई एक बुक पढ़ के टॉप कर जाता तो लोग को कोचिंग या क्लासेस करने की जरूरत नहीं होता, बुक पढ़ के आराम से टॉप कर जाता। लेकिन आपको टॉप करना है, क्लासेस करना है, टॉप जो है ना टॉपर बनना है, तो आपको एक नहीं लगभग पांच से छह बुक का जो है ना आपको जो है ना कलेक्शन करके पढ़ना पड़ेगा, तभी आप टॉपर बन पाएंगे। आपको जो है ना लगभग मैक्सिमम बुक से आपको करवा दिया गया, अब जो कुछ कुछ टॉपिक छूटा हुआ था वहां से आपको दिया जा रहा है। चलिए फटाफट आंसर दीजिए, फटाफट। यदि कोई वस्तु पांच सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले उत्तल दर्पण से दस सेंटीमीटर दूर रखी गई है तो आवर्धन क्या होगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन, फटाफट। चंदन, वर्षा, प्रीतम, स्टूडेंट विलॉग्स, दीपक गुप्ता, राहुल, शादी ब्याह कर लिए जी? गुप्ता जी शादी ब्याह हो गया। एंजल प्रिया, रोशन, बबीता, शनि वर्मा, सब लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। मजा आ गया, मजा आ गया, सब लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है, सब लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है। अरे मेरी जान, यहाँ पे ऑप्शन ए कौन बोल रहा है? ऑप्शन ए कौन बोल रहा है? How, how it is possible, कैसे? गुरुजी हम आपके ही नहीं दिखते हैं का? पायल रॉय दिख रही हो, दिख रही हो। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। यदि कोई वस्तु फाइव सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या यानी रेडियस are का वैल्यू फाइव सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है ना, और उत्तल दर्पण, ध्यान देना बाबू कौन सा दर्पण की बात कर रहा है, उत्तल दर्पण, दूरू दूरू दूर की वस्तु देखने के लिए उत्तल दर्पण, ट्रिक याद है ना, दस सेंटीमीटर दूर रखी गई है तो आवर्धन क्या होगा, इसका आवर्धन क्या होगा? जल्दी जल्दी आंसर देना, आवर्धन क्या होगा? जी सर शादी हुआ पर जबरदस्ती सब लोग कर दिए, चलो हो गया ना।
मिठाई उठाई खिलाया नहीं जी। ए गुप्ता जी, मिठाई उठाई नहीं खिलाओगे जी? शादी ब्याह कर लिए, मिठाई उठाई खिलाना चाहिए ना। देखो बाबू, उत्तल दर्पण का वक्रता त्रिज्या कितना दिया हुआ है? वक्रता त्रिज्या कितना दिया हुआ? जल्दी जल्दी बताओ, वक्रता त्रिज्या कितना दिया हुआ है? हाँ, फाइव सेंटीमीटर। वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या कितना दिया हुआ है? वक्रता, वक्रता त्रिज्या एकदम लिख देता हूं बाबू, कंफ्यूज मत होना। फाइव सेंटीमीटर दिया हुआ है। उत्तल दर्पण की फोकस दूरी, फोकस दूरी क्या हो जाता है? वक्रता त्रिज्या का आधा होता है, यानी पांच बटा दो, यानी कहने का मतलब टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा, टू पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। उत्तल दर्पण से वस्तु की दूरी यानी यू कितना हो जाएगा? तो यू देखो उत्तल दर्पण है, उत्तल दर्पण में वस्तु की दूरी क्या हो जाएगा? माइनस में हो जाएगा, यानी माइनस टेन सेंटीमीटर हो जाएगा। उत्तल और उत्तल दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी यानी भी को भी ही रह देते हैं, भी को भी ही रह देते हैं। क्यों हम ऐसे इतना करना पड़ रहा है, हमको इतना क्यों पड़ रहा है? हमको आवर्धन ज्ञात करना है, आवर्धन ज्ञात करना। आवर्धन यानी एम, एम बराबर क्या होता है? भी बटा यू होता है। तो हमको भी दिया, भी हमको, अ, निकालना है, भी हमको निकालना है और यू दिया हुआ है, तो आराम से निकाल देंगे, ठीक है ना, आराम से निकाल देंगे। तो भी बराबर क्या हो जाएगा बाबू, जल्दी जल्दी बताओ। दर्पण का सूत्र से भी का वैल्यू निकालो, दर्पण का सूत्र से भी का वैल्यू निकालो ना पहले। तो वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U होता है ना, इसे वैल्यू पुट कर दो। एफ बराबर कितना दिया हुआ, एफ बराबर one by two point five दिया हुआ है, वन बाई भी हमको निकालना है, प्लस में वन बाई टेन हो जाएगा, प्लस में, हाँ ये नहीं नहीं उत्तल दर्पण है जी जी। देखो अब एक सेकंड, उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण हो तो ये प्लस में होगा ना, ये प्लस में होगा, अवतल दर्पण माइनस में होता है, ठीक है ना। चलिए, तो वन बाई भी बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई भी, वो वन बाई भी बराबर हो जाएगा one by two point five minus one by ten हो जाएगा, यानी भी का वैल्यू डायरेक्ट यहाँ निकाल दो, दस बटा तीन आ जाएगा। भी का वैल्यू कितना आ रहा है जल्दी जल्दी बताना, भी का वैल्यू कितना आ रहा है आप लोग जल्दी जल्दी निकाल के बताओ, भी का वैल्यू कितना आ रहा है, भी का वैल्यू कितना आ रहा है जल्दी जल्दी बताओ। सर आज मीट का पार्टी चल रहा है, अरे चल रहा है लेकिन दोगे तब तो, अब तो का चल रहा है ना चल रहा है खाली बोलने से होगा है। भी का वैल्यू क्या हो, कितना आ रहा है जल्दी जल्दी बताओ।
भी का वैल्यू कितना आ रहा है, दस बटा तीन आएगा, इसको निकाल लेना, ठीक है ना। अब हमको आवर्धन ज्ञात करना है, भी का वैल्यू दस बटा तीन है, यू का वैल्यू कितना आया है, यू का वैल्यू यहाँ पे दस है, यानी तीन गुने दस हो जाएगा, ये से कैंसिल यानी वन बटा थ्री हो जाएगा, वन बटा थ्री, ये वन बटा थ्री कहने का मतलब क्या हो जाएगा, पॉइंट तीन तरीके ना पॉइंट थ्री आ जाएगा, पॉइंट थ्री आ जाएगा तो पॉइंट थ्री ऑप्शन भी करेक्ट आंसर हो जाएगा, point three option B correct answer हो जाएगा रसगुल्ले। समझ में आया? इतना छींक का है आ रहा है जी, इतना छींक का है आ रहा है, जल्दी जल्दी बताओ। एक सेकंड देखो, आ, उत्तल दर्पण, अरे उत्तल दर्पण यार, यू तो यू, यू हाँ भी, भी में चेंज होता है ना, यू तो नेगेटिव ही होगा ना, मैं थोड़ा कंफ्यूज तुम लोग कर दिया, यू नेगेटिव होगा तो आ, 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 हाँ हाँ, तो one by two five, one by V, one by U हो जाएगा, तो वन बाई भी ये प्लस में हो जाएगा, ठीक है ना, ये आपका प्लस में हो जाएगा, ये आपका नेगेटिव है, ठीक है ना। चलो सॉरी सर हम लेट हो, किसी को प्रॉब्लम है तो जल्दी जल्दी बताओ। देखो बाबू, ये उत्तल दर्पण हो और या अवतल दर्पण हो, यू हमेशा क्या होता है, यू हमेशा नेगेटिव होता है। आपको थ्योरी में भी करवाए थे, थ्योरी में भी करवाए थे, है ना। अवतल दर्पण में भी का चेंजेस होता है। चलिए आया कि नहीं जल्दी जल्दी बताओ, इतना ठीक आया आ रहा है जी, जल्दी जल्दी बताओ। Good morning, good morning, good morning Payal Roy, good morning Sandhya, happy good morning, happy Gupta ji. कौन सा हवेली पर नाम बताओ, हवेली पर पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा, नहीं समझ। उत्तम कुमार कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है ये बताओ। उत्तम कुमार वह कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है जल्दी बताओ। देखो बाबू क्वेश्चन सबसे पहले समझो, कोई वस्तु 5 सेंटीमीटर वक्रता त्रिज्या वाले उत्तल दर्पण से 10 सेंटीमीटर दूर रखा है, कितना सेंटीमीटर डिस्टेंस पर रखा गया है, तो 10 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर रखा गया है। तो इसका आवर्धन ज्ञात करना है, तो आवर्धन बराबर होता है भी बटा यू होता है, ये फॉर्मूला आप लोगों को करवाया गया है, ठीक है ना। संध्या कुमारी मैम याद कर रही है सर, इसलिए छींक आ रहा है, एक झाप पड़ेगा ना, मैम याद कर रही है तो छींक आता है का जी? ए?
मैम याद कर रही है तो छींक आता है, और मैम गुस्सा रही है तब का आता है, ये बताना। चलो हाँ, तो वक्रता त्रिज्या 5 सेंटीमीटर दिया गया है, तो फोकस दूरी क्या हो जाएगा, वक्रता त्रिज्या का आधा होता है यानी 2.5 सेंटीमीटर दे रखा है। यू का वैल्यू देखो बाबू, उत्तल दर्पण हो अवतल दर्पण हो, यू जो है हमेशा नेगेटिव आएगा, ठीक है ना। यू का वैल्यू 10 सेंटीमीटर भी हमको निकालना है, भी किस लिए निकाल रहे क्योंकि आवर्धन ज्ञात करना, आवर्धन बराबर फॉर्मूला होता है भी बटा यू होता है, ठीक है ना। तो दर्पण का सूत्र हम लोग जानते हैं वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U, तो one by two point five हो जाएगा, वन बाई we बराबर वन, वन बाई we निकालना है, यू का वैल्यू माइनस टेन हो जाएगा, यानी वन बाई we बराबर one by two point five plus में क्या हो जाएगा, वन बाई टेन हो जाएगा। ये दोनों का एलसीएम लेकर के भी का वैल्यू ऐसे निकाल दो तो दस बाई थ्री आ जाएगा, भी का वैल्यू कितना आ जाएगा दस बाई थ्री। जब भी का वैल्यू दस बाई थ्री आ गया और एम बराबर होता है we by you, तो दस बटा थ्री, यू का वैल्यू दस दिया गया है, माइनस दस यहाँ पे हो जाएगा, माइनस दस यानी दस बटा क्या हो जाएगा, आ, ये से कैंसिल, वन बटा माइनस थ्री हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये जो हो जाएगा एम का वैल्यू पॉइंट थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, पॉइंट थ्री इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए समझ में आया किसी को प्रॉब्लम? हैप्पी घायल क्या क्या तुम लोग कर रहे हो जी, बहुत बकबक करते हो, पीट जाओगे, ज्यादा बकबक नहीं। देखो बाबू ये क्वेश्चन देखने में जरूर बड़ा है लेकिन क्वेश्चन में दम नहीं है। ये क्वेश्चन आपको इस टाइप के polytechnic का एग्जाम हो, paramedical का एग्जाम हो, मैथ का हो, फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री हो, कोई भी सब्जेक्ट में एक क्वेश्चन ऐसा डालेगा जरूर, एक ऐसा डालेगा कि क्या होता है, एक ऐसा क्वेश्चन डालेगा कि हमेशा आपको लगेगा बहुत बड़ा, लेकिन क्वेश्चन बहुत आसान होता है। लोग देख करके आगे बढ़ जाते हैं, जो टॉप करना चाहता है वो बना के आगे बढ़ता है, वही टॉप कर जाता है। इसलिए आपको एक बार देखना जरूर है कि पूछ क्या रहा है। चलिए इसको बनाइए तो फटाफट बनाइए, जल्दी जल्दी। हैप्पी की शादी किसी गधा से करवा देते हैं। नीतीश कुमार यादव, तुम शादी ब्याह करने वाला ठेकेदार का हो जी? ए? हैप्पी की शादी गधा से करवा देते हैं, और तुम किससे करोगे ये बताओ। ओल्ड इज गोल्ड यूपी। चलिए फटाफट बताना, फटाफट आंसर देना, जल्दी जल्दी। देखो अवतल दर्पण की बात कर रहे हैं। अवतल दर्पण सूर्य के सामने इस तरह से रखा गया है कि सूर्य की किरणों का अभिसरण दर्पण के मुख्य अक्ष पर 5 सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर होता है। यदि 3 सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर 10 सेंटीमीटर दूरी पर रखा जाए तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब ज्ञात करना। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत सिंपल क्वेश्चन।
चलिए फटाफट आंसर दीजिए। प्रीतिया बोल रही है गुरुदेव जी आपको हमारा नाम से प्रॉब्लम है का? बोलिए हमको, प्रॉब्लम काहे का रहेगा बताना है, किस लिए प्रॉब्लम रहेगा? चलिए फटाफट आंसर दीजिए। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। देखो बाबू एक अवतल दर्पण की बात हो रहा है, ठीक है ना। अवतल दर्पण के सामने यहां से यहां तक जो आपको दे रखा है ना, ये आपको डराने के लिए ये चीज दे रखा है, बाकी क्वेश्चन आपको यहीं से शुरू होता है और यहाँ पे खत्म होता है। चलो सब लोग बनाओ। दस सेंटीमीटर रसगुल्ला किसका है? प्रियंका कुमारी। प्रियंका कुमारी का करेक्ट आंसर आ गया है। और कौन स्टूडेंट है? और कौन स्टूडेंट है जिसका करेक्ट आंसर आया है? प्रियंका कुमारी, राकेश कुमार, राकेश कुमार का भी करेक्ट आंसर आ गया। राकेश कुमार का भी, प्रियंका कुमारी वेरी गुड, हाथ खड़ा किए हुए। चलो मैं देख रहा हूं तुमको, बीच में तुम कहाँ बैठी हो, जो एक सौ तिरसठ स्टूडेंट के बीच में तुम, मैं देख रहा हूं तुमको, ठीक है ना। राकेश कुमार का भी आ गया, ब्यूटी का भी आ गया, प्रियंका कुमारी, चलिए हाँ वेरी गुड। देखो बाबू क्या करना है, देखो क्वेश्चन क्या दे रखा है, एक अवतल दर्पण जो है सूरज के सामने रखा गया है और इस तरह से रखा गया है कि सूरज की किरणों का अभिसरण जो वहां से किरण आएगा ना, दर्पण के मेन अक्ष, मेन एक्सिस, मुख्य अक्ष पर फाइव सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे बनता है। यदि तीन सेंटीमीटर लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाए तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब जो बनेगा वो कितना डिस्टेंस पे बनेगा बाबू। देखो क्या क्या चीज दिया हुआ है। अवतल दर्पण में फोकस दूरी एफ जो दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, फाइव सेंटीमीटर है। तो अवतल दर्पण में एफ क्या हो जाएगा, माइनस फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। समझ में आया। दर्पण से मोमबत्ती के बीच की दूरी यानी यू कितना दिया हुआ है, तो यू दस सेंटीमीटर दिया हुआ है, तो ये भी क्या हो जाएगा, माइनस दस सेंटीमीटर हो जाएगा। और दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी भी हमको निकालना है, भी हमको निकालना है। दर्पण का फॉर्मूला हम लोग क्या जानते हैं, दर्पण का फॉर्मूला हम लोग क्या जानते हैं, तो वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U, यही जानते हैं ना। यानी वैल्यू बस पे पुट कर दीजिए, वन बटा माइनस फाइव हो जाएगा बराबर वन बाई we हमको निकालना है प्लस यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस हो जाएगा बटा वन बटा टेन हो जाएगा, यानी वन बाई we बराबर हो जाएगा माइनस वन बटा फाइव प्लस वन बटा टेन हो जाएगा, ठीक है ना। यानी इसको हाँ हाँ समझ में आया, समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी बताओ। चलिए वेरी गुड। हाँ तो वन बाई भी बराबर क्या हो जाएगा, ये दोनों का एलसीएम ले लीजिए तो दस हो जाएगा, पाँच दूनी के दस माइनस दो प्लस वन हो जाएगा, यानी वन बटा क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, टेन आ जाएगा, वन बटा टेन आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा, वन बटा टेन आ जाएगा। अब हमको भी का वैल्यू ज्ञात करना है तो क्या आ जाएगा, माइनस टेन सेंटीमीटर आ जाएगा, माइनस टेन सेंटीमीटर यानी ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर आ जाएगा। समझ में आया, समझ में आया? अरे सब सब सब्र करो, शादी क्या शादी ब्याह का तुम लोग का बात में घुस गया जी, तुम लोग क्लासेज में ये सब शादी ब्याह के चक्कर में, अरे तुम लोग सबसे पहले वीडियो को लाइक काहे नहीं किए हो? वन सेकंड, मैं तुम लोग को देख नहीं रहा था। ये मॉडरेटर सब गया कहाँ? मॉडरेटर सब शादी ब्याह के चक्कर में लग गया का जी? मॉडरेटर सब शादी ब्याह के चक्कर में लग गया। सबसे पहले वीडियो को सभी लोग लाइक करो, उसके बाद शेयर करो। जब तक क्लास में क्राउड नहीं आएगा तब तक पढ़ने में पढ़ाने में मजा नहीं आएगा। फटाफट क्वेश्चन इजी था कि नहीं, जल्दी जल्दी बताओ, क्वेश्चन इजी था कि नहीं, जल्दी जल्दी आंसर देना। क्वेश्चन इजी था कि नहीं, फटाफट आंसर दो, फटाफट आंसर देना। क्वेश्चन आसान था कि नहीं, देखने में बड़ा लेकिन क्वेश्चन एकदम लुल्लू पुल्लू, ठीक है ना, क्वेश्चन एकदम आसान था। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन फटाफट देखो और आंसर छापो, देखो और आंसर छापो जल्दी जल्दी। चलिए जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। चलिए आंसर दीजिए। 20 सेंटीमीटर के वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण की फोकस दूरी देखो और आंसर दो। सर सब मॉनिटर को एक बार टाइम आउट कीजिए फिर अपना वर्क करेगा। क्वेश्चन लॉलीपॉप था गुरुजी, कॉन्सेप्ट क्लियर और रिजल्ट भी क्लियर है ना? हाँ हाँ बिल्कुल लॉलीपॉप था। चलिए आंसर दीजिए जल्दी जल्दी सब लोग।
अगर ये कोई क्वेश्चन गलत करेगा ना तो जो गलत कर रहा है एक बार झपाटा मारना अपना गाल पे, जो जो गलत कर रहा है वो अपना झपट्टा गाल पे जरूर लगाना, ठीक है ना, क्योंकि ये क्वेश्चन अगर गलत हो जाता है तो फिजिक्स में लाइट का एल भी आपको नहीं पता है, लाइट का एल भी आपको नहीं पता है, ठीक है ना। अगर ये क्वेश्चन आपको गलत हो जाता है तो, क्योंकि सारा फॉर्मूला आपको करवाया गया है। ये को लगाने वाला है प्रियंका सिंह, प्रियंका सिंह अपना गाल पे एक झपाटा लगाएगी। और कौन लगाएगी? सुप्रिया कुमारी लगाएगी। और कौन लगाएगी जी? और कोई है? हाँ एक और है, सानवी राज है, और है अभिषेक पोदार है, बहुत लोग हैं, सुप्रिया कुमारी, सब लोग लगता है आज जो है ना एक अपना अपना गाल पे झपट्टा लगाएगी। ठीक है, बनाओ। देखो बाबू, 20 सेंटीमीटर की वक्रता त्रिज्या वाले अवतल दर्पण की फोकस दूरी, फोकस दूरी एफ बराबर क्या होता है? वक्रता त्रिज्या का, मतलब वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। एफ बराबर आर बाई टू होता है। एफ बराबर यही बताए थे ना, आर बाई टू, आर बटा टू होता है। आर दे रखा बीस बटा दो यानी दस सेंटीमीटर होगा। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, option, option D correct answer होगा। चलिए समझ में आया, समझ में आया। फाइव सेंटीमीटर अरविंद कुमार, ये लगता है एक झाप लगाया उसको जो है ना हंसी आ गया, तो हंसना शुरू कर दिया, ठीक है ना, हंसना शुरू कर दिया। देखो बाबू, आपको इससे पहले दो न्यूमेरिकल करवाए, उसमें भी आपको एफ का वैल्यू रेडियस बाई टू किए, फिर भी गड़बड़ काहे हो गया, फिर भी गड़बड़ काहे हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, उस लेंस की फोकल लंबाई 50 सेंटीमीटर, सॉरी उस नहीं, उत्तल लेंस की फोकल लंबाई 50 सेंटीमीटर फोकस दूरी दे रखा है, तो शक्ति की गणना करें, कितना डायोप्टर का वो लेंस का पावर है, कितना पावर का वो लेंस है। जल्दी जल्दी आंसर देना। सर हम तो सही ही बताए थे। अच्छा जी सही था, कोई नहीं, जल्दी जल्दी आंसर देना फटाफट। अभिषेक पोदार, सर हम तो डी ही बोले थे। अच्छा डी, अच्छा डी में था, मुझे लगा कि वो कोई और ऑप्शन था। चलो कोई नहीं, जिसका गलत आंसर था वो जो है ना झपट्टा लगाओ तब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। उत्तल लेंस की फोकस दूरी अगर 50 सेंटीमीटर दे रखा है तो उसका पावर ज्ञात करना है।
आपको फॉर्मूला बता दे क्या, फॉर्मूला कितना डायोप्टर की ये क्षमता वाला ये लेंस है, कितना डायोप्टर की। अब बहुत लोग लोगों को ये भी नहीं पता हुआ डायोप्टर क्या है। लेंस की क्षमता, लेंस की पावर किस चीज में मापा जाता है जी, डायोप्टर में, है ना। चलिए सारा आपको थ्योरी में करवाया गया, जल्दी जल्दी आंसर दो सब लोग। प्रीति रानी बी, नसरुद्दीन, संध्या, चाचा वर्मा, चाचा वर्मा की चंचला वर्मा, देखिए मैं नाम तो अच्छा चंचला वर्मा, सॉरी मैं चाचा वर्मा पढ़ गया था, कोई नहीं। राकेश, बबीता, नसरुद्दीन, सर मेरा नेटवर्क पागल हो गया है, बताइए ना, पागल नेटवर्क हो गया तुम्हारा है। चलिए बबीता, ओ एम जी, प्रीति, ललिता, शनि वर्मा, चलिए वेरी गुड। देखो बाबू, जो जो स्टूडेंट जो रसगुल्ला ऑप्शन बी लगा रहा है, टू डायोप्टर का ये है, वो बिल्कुल सही, सही नहीं, नहीं क्या सही है, बिल्कुल सही है, ठीक है ना। उत्तल लेंस की फोकस की लंबाई 50 सेंटीमीटर, इसका शक्ति आपको निकालना है। इसका क्या ज्ञात करना है, शक्ति ज्ञात करना है। देखो बाबू, फोकस आपको शक्ति क्या होता है, शक्ति बराबर क्या होता है, शक्ति कोई भी लेंस का शक्ति ज्ञात किया जाता है डायोप्टर में, यानी शक्ति यानी डायोप्टर बराबर होता है वन बटा एफ। ये फॉर्मूला आप लोगों को जो है ना, देखो आप लोग को मैं एक बार स्पेशली बता दूं, टेलीग्राम में जब ये कंप्लीट चैप्टर हुआ था लाइट चैप्टर, तो फॉर्मूला का एक लिस्ट डाला गया था, वही लिस्टवा में सारा फॉर्मूला का संग्रह किया गया है लाइट चैप्टर का, तो वो जरूर से जरूर देख लियो अगर किसी को कहीं पे फॉर्मूला और साइन में सिंबल में प्रॉब्लम हो रहा है तो, ठीक है ना। चलो तो देखो बाबू, सबसे पहले तो हमको फोकल लंबाई 50 सेंटीमीटर दे रखा है। फोकल लंबाई कितना दे रखा है, 50 सेंटीमीटर दे रखा है, 50 सेंटीमीटर दे रखा है। तो इसको सबसे पहले मीटर में कन्वर्ट करो, तो 50 बटा क्या हो जाएगा, 100 से डिवाइड कर देते हैं तो क्या हो जाएगा, वन बटा टू मीटर आ जाएगा। वन बटा टू क्या आ जाएगा, मीटर आ जाएगा। तो डायोप्टर बराबर वन बाई एफ होता है, तो डायोप्टर बराबर वन बटा एफ का वैल्यू कितना, वन बटा टू, यानी वन बटा दो हो जाएगा, तो दो ऊपर चला जाएगा तो क्या बच जाएगा, टू डी बच जाएगा। टू, टू डायोप्टर का ये लेंस है, टू डायोप्टर का क्या है, ये लेंस है। समझ में आई लो कि नहीं लो? चलो आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन ये रहा, जल्दी जल्दी आंसर देना फटाफट। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। एक उत्तल लेंस की फोकल लंबाई 25 सेंटीमीटर है, तब इसका जो है ना, अ, गणना करो कि कितना, अ, क्षमता का ये है। चलिए फटाफट, उत्तल लेंस की फोकल लंबाई 25 सेंटीमीटर है तो इसकी क्षमता शक्ति का गणना करें।
आज पिटवा दूंगी सर जी से, संध्या कुमार। तब तो टीवी देख रहे हैं का। Four D four D four D four D. देखो जल्दी जल्दी आंसर दो। फोर डी होगा, टू डी होगा। देखो बाबू एक चीज मैं बता दूं, पचास सेंटी, देखो बहुत लोग कंफ्यूज होगा। देखो एक लॉजिक मैं समझाता हूं, अगर पचास सेंटीमीटर है तब आंसर आया है टू डायोप्टर, अगर पचास सेंटीमीटर तब आंसर आया है टू डायोप्टर, अगर पच्चीस सेंटीमीटर है तब आंसर क्या आएगा? जल्दी से लॉजिक बताओ। पचास सेंटीमीटर आया है तो टू डायोप्टर की क्षमता वाला लेंस है, अगर पच्चीस सेंटीमीटर है तब कितना डायोप्टर का होगा? जल्दी जल्दी आंसर दो, तब कितना डायोप्टर वाला ये होगा? फटाफट आंसर देना जल्दी जल्दी। सब लोग वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। तब कितना वाला होगा? और शाम को साढ़े छह बजे लॉगरिथम का क्लास गलती से भी मत मिस करना, ठीक है ना? फटाफट आंसर देना। देखो बाबू, उत्तल लेंस की फोकल लंबाई पच्चीस सेंटीमीटर है, डायोप्टर हमको ज्ञात करना है, डायोप्टर पर वन बाई एफ होता है, और एफ जो फोकस दूरी होना चाहिए, फोकस लंबाई होना चाहिए, वो मीटर में होना चाहिए। तो सबसे पहले फोकस कितना दे रखा है, पच्चीस सेंटीमीटर दे रखा है। पच्चीस सेंटीमीटर को मीटर में कन्वर्ट कर दो तो दोगे तो क्या हो जाएगा, पच्चीस बटा हंड्रेड, पच्चीस चौके सौ, वन बटा फोर मीटर आ जाएगा, वन बटा फोर मीटर आ जाएगा एफ। तो डी बराबर क्या हो जाएगा, वन बटा वन बाई फोर हो जाएगा, फोर ऊपर चला जाएगा तो फोर डी आ जाएगा। फोर डायोप्टर का ये लेंस होगा, फोर डायोप्टर का ये क्या होगा, लेंस होगा रसगुल्ले, ठीक है ना। चलो, और वो कहाँ गया जी, शादी करके भाग गया कहाँ, वो लड़का दिख नहीं रहा है, गुप्ता जी दिख नहीं रहा है, वो शादी किया और वो गया कहाँ फिर। चलिए इसको बनाइए फटाफट। जिस एक लेंस जिसकी पावर टू डायोप्टर है तो फोकस दूरी क्या होगा। देखो पहले फोकस दूरी से हम लोग पावर निकाल रहे थे, अब पावर से फोकस दूरी निकालो जल्दी जल्दी, पावर से फोकस दूरी जल्दी जल्दी निकालो फटाफट, फटाफट निकालना, फटाफट निकालना जल्दी जल्दी। Fifty centimetre, fifty centimetre, fifty centimetre sir, fifty centimetre, अरे वाह क्या बात है, fifty centimetre, fifty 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 centimetre. तुम लोग न्यूमेरिकल का गर्दा उड़ा दिए हो, मुझे अब लग रहा है। मेहनत इसी को कहते हैं, मेहनत इसी को कहते हैं, और यही मेहनत आपका एग्जाम में रंग लाएगा, ठीक है ना।
सब लोगों का लगभग करेक्ट आंसर है, सब लोगों का लगभग। देखो बाबू, सबसे हम इससे पहले वाला क्वेश्चन में क्या कर रहे थे, फोकस दूरी दिया हुआ था, हमको पावर निकालना था, लेंस का पावर। इसमें पावर दिया हुआ, फोकस दूरी निकालना है। देखो बाबू, हमको डायोप्टर बराबर क्या जानते हैं, डायोप्टर पावर बराबर वन बाई एफ होता है, तो हमको फोकस दूरी निकालना है, तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई डी हो जाएगा, वन बाई डी हो जाएगा, यही होगा ना, वन बाई डी हो जाएगा, होएगा ना, वन बाई डी हो जाएगा। यानी कहने का मतलब वन बटा क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, वन बटा टू हो जाएगा। समझ में आया, वन बटा टू आ जाएगा, वन बटा टू, वन बटा टू कहने का मतलब हो जाएगा पॉइंट फाइव मीटर आ जाएगा। पॉइंट फाइव मीटर है ऑप्शन में, पॉइंट फाइव मीटर ऑप्शन में है कि नहीं, जल्दी जल्दी बताओ। पॉइंट फाइव मीटर ऑप्शन में दिया हुआ है, पॉइंट फाइव ऑप्शन में मीटर दिया हुआ है, चालीस मीटर दिया हुआ है, चालीस सेंटीमीटर दे रखा है, पचास मीटर पचास सेंटीमीटर दे रखा है, तो point five metre is equal to fifty centimetre, ठीक है ना। मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी सेंटीमीटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी सेंटीमीटर आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी बताबो, समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी बताबो। किसी को प्रॉब्लम, किसी को प्रॉब्लम, सेंटीमीटर में चेंज करेंगे सर जी, हाँ हाँ यही तो मैं देख रहा था, तुम लोग पहुंच रहे हो कि नहीं। संध्या जी आज भी करो जाऊंगी खोज खाने, यार क्या बोलते हो, क्या लिखते हो, समझ नहीं आता, हमको भी तो अपना लैंग्वेज समझाओ, ठीक है ना। चलिए बनाइए तो इस क्वेश्चन को सब लोग फटाफट बनाइएगा, फटाफट। और नेक्स्ट फिजिक्स का न्यूमेरिकल किस चैप्टर का होना चाहिए, जल्दी जल्दी बताना। उसके बाद पूरा previous year important question, selection question, हर क्वेश्चन को आपको प्रैक्टिस करवाया जाएगा आपको जो है ना crash course में। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। देखो एक लेंस की, एक लेंस में टू डायोप्टर की पावर दिया गया है, लेंस की किस्म और उसकी फोकल लंबाई का तुलना। आपको यह बताना कि कौन सा लेंस है और कितना फोकस डिस्टेंस उसका है, फोकल लंबाई कितना है। दोनों क्वेश्चन इसमें मिक्स करके दिया गया। चलिए बनाइए तो फटाफट। देखो बाबू, सबसे पहले लेंस पॉजिटिव है या लेंस की जो है ना आपको क्षमता से अगर पावर से अगर देखना है कि लेंस पॉजिटिव है या नेगेटिव है, वो आपको उसका सिंबल से पता चलेगा। जिस लेंस की क्षमता, जिस लेंस की क्षमता नेगेटिव है, जिस लेंस की क्षमता नेगेटिव है वो लेंस आपका क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर देना। वो लेंस आपका क्या होगा जिस लेंस की क्षमता नेगेटिव है, हाँ हाँ हाँ, जिस लेंस की क्षमता नेगेटिव हो वो लेंस क्या होगा? अवतल दर्पण होगा, अवतल, अवतल लेंस होगा, ठीक है ना, अवतल लेंस होगा। और जिस लेंस की क्षमता पॉजिटिव है वो क्या होगा? उत्तल लेंस होगा, उत्तल लेंस होगा। तो इससे तो आपको पता चल गया कि लेंस कौन सा है, लेंस आपको पता चल गया कौन सा है, प्लस टू डायोप्टर है, यानी प्लस है तो क्या हो जाएगा? उत्तल होगा। तो ये तो होगा नहीं, ये तो होगा नहीं, दो ऑप्शन तो पहले ही बाहर हो गया। अब होगा ए और डी में कि ये आंसर होगा कि डी आंसर होगा, ए आंसर होगा कि डी आंसर होगा। तो देखो बाबू, लेंस की क्षमता दे रखा है डी बराबर प्लस टू डायोप्टर दे रखा है, तो लेंस की किस्म हमको पता चलेगा कि उत्तल लेंस है। लेंस की फोकल लंबाई ज्ञात करना है तो, अ, फोकल लंबाई बराबर क्या हो जाएगा? वन बटा डायोप्टर होता है, यानी वन बटा टू हो जाएगा। वन बटा टू कहने का मतलब पॉइंट फाइव मीटर आ जाएगा, पॉइंट फाइव मीटर आ जाएगा। यानी कहने का मतलब लेंस जो हो जाएगा उत्तल हो जाएगा, क्योंकि प्लस में है, उत्तल हो जाएगा, और इसकी फोकल लंबाई हो जाएगा पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा, पॉइंट फाइव मीटर हो जाएगा, यानी ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं? जल्दी जल्दी बक्कू, जल्दी जल्दी बक्कू, समझ में आया कि नहीं? समझ में आया? डी लॉकड आउट परदेव कुमार ऑफिशियल क्या? हाँ चलिए समझ में आया। चलिए अगला क्वेश्चन आपके टुनटुना में दिख रहा होगा, बनाने का कोशिश कीजिएगा, बनाने की कोशिश कीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दो मिनट का समय दिया गया, फटाफट जल्दी जल्दी। जल का अपवर्तनांक दिया हुआ है, जल का अपवर्तनांक फोर बटा थ्री दिया हुआ है, तो जल में प्रकाश की गति क्या होगा, जल में लाइट का स्पीड क्या होगा, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। थोड़ा सा यूनिक क्वेश्चन है, नया तरीका से ऐसे को इस क्वेश्चन को आपको एग्जामिनर फ्रेम कर सकता है, कोशिश कीजिए, आपसे पूछा जाएगा। जल का अपवर्तनांक कितना दिया हुआ है? अपवर्तनांक दिया हुआ फोर बटा थ्री, ठीक है ना, फोर बटा थ्री दिया हुआ है। अपवर्तनांक बराबर क्या होता है? सी बटा भी होता है, यही होता है ना, सी बटा भी होता है, सी बटा भी होता है। चलो फॉर्मूला भी मैं लिख दूं, अब तो आंसर निकालो, अब तो आंसर निकालो, फटाफट आंसर निकालना सब लोग। अरे वाह, तुम लोग ना गर्दा मचा दिए हो जी, तुम लोग गर्दा मचा दिए हो। मैं आप लोग को बोला था कि आप लोग रिवीजन करके आना और आपने वो कर दिखाया जो मैं बोला था। यही जज्बा जुनून एग्जाम तक होना चाहिए बाबू, तभी आप टॉपर के लिस्ट में आओगे, है ना।
चलिए ए होगा, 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 गर्दा आंसर आ रहा है, वेरी गुड, सब लोगों का आंसर आ रहा है। एक ऋषु भारती का बी आ रहा है, एक सुजाता का बी आ रहा है, मधु ठाकुर का बी आ रहा है, पार्वती कुमारी का बी आ रहा है, सुजाता का बी आ रहा है, और किसका बी आ रहा है, और किसका बी आ रहा है, हाँ एक और है ज्योति कुमारी का बी आ रहा है। चलिए और नेहा कुमारी का बी आंसर आ रहा है, रोहन वाईडी का बी आंसर आ रहा है, प्रीतिया का बी आंसर आ रहा है। अरे वाह क्या बात है, बहुत लोगों का बी आंसर आ रहा है। देखो अपवर्तनांक दिया हुआ फोर बटा थ्री और अपवर्तनांक बराबर होता है सी बटा भी। हमको प्रकाश की गति ज्ञात करना है, हमको प्रकाश की गति यानी भी का वैल्यू हमको ज्ञात करना है। प्रकाश की गति जो है आपको दिया हुआ होता है, कितना होता है जी बताना, निर्वात प्रकाश की चाल सी बराबर कितना होता है, तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है, ठीक है ना। तो इस वैल्यू इसमें पुट कर दो, इसमें पुट कर दो तो म्यू का वैल्यू कितना दिया हुआ है, अपवर्तनांक का वैल्यू कितना दिया हुआ है, फोर बटा थ्री। सी का वैल्यू कितना होता है निर्वात प्रकाश की चाल, तीन गुने दस के पा दस के पावर आठ होता है, बटा भी हमको निकालना है। तो भी बराबर क्या हो जाएगा, जल्दी जल्दी बताना, भी बराबर हो जाएगा तो हाँ भी बराबर बताना, तो भी बराबर हो जाएगा तीन गुने दस के पावर आठ गुने तीन हो जाएगा, बटा में फोर हो जाएगा, बटा में क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, यही होगा ना, यही होगा ना। तो इसको और थोड़ा सोल्व कर दे कि एक स्टेप ऐसे समझा रहा हूँ, तीन तेरी के नौ गुने दस के पावर आठ बटा में फोर हो जाएगा, तो चार दूनी के आठ, दो दस, चार दूनी के आठ, यानी भी बराबर हो जाएगा टू पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड हो जाएगा, मीटर पर सेकंड हो जाएगा, यानी टू पॉइंट टू फाइव गुने दस के पावर आठ, यानी ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। किसी को प्रॉब्लम जल्दी जल्दी बको, किसी भी स्टूडेंट को प्रॉब्लम है तो जल्दी जल्दी बको, कहीं पे किसी तरह का प्रॉब्लम है तो जल्दी जल्दी बकना, ठीक है ना, कहीं पे किसी तरह का प्रॉब्लम है तो। समझ में आ गया? अच्छा, इससे जाम का हो जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा, जल्दी जल्दी बनाइए, जल्दी जल्दी फटाफट बनाइएगा, आपके स्क्रीन पे ये रहा। चलिए बनाइए। अशोका यादव फतेहपुर, paramedical का ऑनलाइन कब होगा, उसके लिए मैं स्पेशल लाइव आ रहा हूँ, टेंशन मत लो, ठीक है ना। मैं एक बार कंफर्म कर लूँ कि एग्जैक्ट डेट क्या है लगभग, उसके बाद मैं लाइव आऊँगा, ठीक है ना। चलिए फटाफट आंसर दीजिए, सब लोग आंसर दीजिएगा। एक वस्तु को 10 सेंटीमीटर के फोकल लंबाई वाले एक उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर रखा गया है। यदि लेंस से वस्तु की दूरी 30 सेंटीमीटर हो तो वस्तु से प्रतिबिंब की दूरी क्या होगा। भी का वैल्यू फटाफट निकालिए, जल्दी जल्दी, भी का वैल्यू जल्दी जल्दी निकालिए। 15 सेंटीमीटर। कहाँ गए थे सर रश्मि कुमारी? मैं अभी दिल्ली स्टूडियो में आ गया हूँ बाबू, क्योंकि आपको पता है कि मेरा क्लास है दिल्ली से चलता है, दिल्ली स्टूडियो से। बाकी जितने भी टीचर्स लोग हैं सभी का क्लासेज गया स्टूडियो से चलता है ना। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। सर सब उपकार का गाइड का न्यूमेरिकल पढ़ाइए ना सर। यार उपकार का गाइड का न्यूमेरिकल बहुत लेवल इजी उसका होता है, ठीक है ना, उससे कहीं बेटर अरिहंत का होता है। और आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपको हर एक गाइड का मिक्स क्वेश्चन कर करके क्वेश्चन को छाट छाट के डाला जाता है। कभी आप लोग गेस किए हो कि क्वेश्चन का नंबरिंग सीक्वेंस में नहीं रहता, कभी छः कभी दस कभी पंद्रह, ऐसे क्यों रहता है? क्वेश्चन को सेलेक्ट करके आपको पढ़ाया जाता है। चलिए फटाफट आंसर दीजिए। हाँ वेरी गुड। देखो बाबू, एक वस्तु को 10 सेंटीमीटर की फोकल लंबाई वाले एक उत्तल लेंस, कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस, मुख्य अक्ष पर रखा जाता है। यदि लेंस से वस्तु की दूरी 30 सेंटीमीटर तो प्रतिबिंब की दूरी यानी भी हमको ज्ञात करना है। यानी यू का वैल्यू कितना दे रखा है? यू का वैल्यू उत्तल लेंस है तो यू का वैल्यू तो हमेशा माइनस होता है, यानी माइनस तीस सेंटीमीटर हो जाएगा। एफ का वैल्यू कितना दे रखा है? 10 सेंटीमीटर दे रखा है। भी का वैल्यू हमको निकालना है। दर्पण का सूत्र हम लोग क्या जानते हैं? दर्पण का सूत्र बराबर क्या जानते हैं? दर्पण का सूत्र से वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U जानते हैं। यानी वन बाई एफ, एफ का वैल्यू आ जाएगा वन बटा टेन आ जाएगा, माइनस डायरेक्ट यू कर देता हूँ, इसको डायरेक्ट इधर कर देता हूँ। हम्म, हम्म।
हम्म, ये हो गया। तो क्या है, हम्म, उत्तल लेंस के मुख्य अक्ष पर रखा जाए तो लेंस की वस्तु से वस्तु की दूरी तीस सेंटीमीटर है। हम्म, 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 हम्म। तो उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस है, तो उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस है, तो वन बाई एफ बराबर one by V minus one by U होगा ना, हाँ वन बाई यू होगा, यानी वन बाई टेन हो जाएगा, ठीक है, माइनस वन बटा क्या हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा, बराबर वन बटा एफ हो जाएगा, वन बटा एफ हो जाएगा। ये दोनों का एलसीएम अगर लेते हैं तो तीस हो जाएगा, दस तीस तीस हो जाएगा, तीस माइनस वन बराबर वन बाई एफ हो जाएगा, तीस माइनस वन यानी दो बटा तीस हो जाएगा, दो बटा तीस बराबर वन बाई एफ हो जाएगा, दो बटा तीस यानी एफ बराबर हो जाएगा, और दो बटा तीस यानी पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर आपका, आ, आई शट, हमको क्या निकाल दिए जी, रुको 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 रुको, निकालना भी का वैल्यू है ना, भी का वैल्यू निकालना है, मैं भी कंफ्यूज हो गया। देखो दर्पण का सूत्र क्या होता है, वन बाई एफ बराबर one by V plus one by U होता है, तो वन बाई वी बराबर क्या हो जाएगा, one by F minus one by U हो जाएगा, ठीक है। तो one by F, one by F का वैल्यू कितना दे रखा है, दस centimetre, minus one by U का वैल्यू कितना हो जाएगा, वन बाई यू का वैल्यू क्या हो जाएगा, तीस सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है ना। अब निकालो वन बाई वी बराबर क्या हो जाएगा, वन बाई वी बराबर हो जाएगा तीस एलसीएम आ जाएगा, तो दस ती आई तीस माइनस दो यानी दो बटा तीस हो जाएगा, दो बटा तीस यानी पंद्रह, पंद्रह सेंटीमीटर इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह सेंटीमीटर ऑप्शन बी इस क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आया, समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी आंसर दो, समझ में आया कि नहीं, जल्दी जल्दी आंसर दो। चलिए फटाफट, पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर। शुभेंद्र कुमार सर गाइड का क्वेश्चन करवाइए ना। अरे गाइड का क्वेश्चन में क्यों चक्कर में रहते हो, गाइड का क्वेश्चन के चक्कर में क्यों रहते हो? गाइड में सब वही सब क्वेश्चन रहता है, एक ही क्वेश्चन को बार बार दिया हुआ रहता है ज्यादातर, ठीक है ना। रोहन वाईडी, रोहन वाईडी, देखो बाबू जो भी प्रीवियस ईयर का जो भी थ्योरी है, सबसे पहले थ्योरी पढ़ो, सबसे पहले थ्योरी पढ़ो, ठीक है ना। अगर थ्योरी नहीं पढ़ोगे तो एक भी क्वेश्चन नहीं बनेगा। सिर्फ क्वेश्चन अगर बनाओगे तो अभी बन जाएगा, समझ में आ जाएगा, लेकिन एग्जाम के समय कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा तो कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए बिना थ्योरी का एक भी क्वेश्चन मत बनाया करो, ठीक है ना, बिना थ्योरी का।
रूपा कुमारी सर आप कौन सा बुक से करवा रहे हैं सर, मैं ये भी बुक खरीद सकता हूँ। देखो बुक मैं आपको पहले ही करवाया हूँ, आपको बुक खरीदने की जरूरत नहीं है, बस प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस अगर खरीदना है तो खरीद सकते हो। आपको जो करवाया जाता है क्वेश्चन यहाँ पे लगभग छह से सात बुक का करवाया जाता है, जिसमें से तीन बुक कंपटी आपको polytechnic paramedical और आईटीआई का कंपटीशन का बुक होता है, एक बुक एनसीईआरटी का होता है, एक बुक जनरल कंपटीशन का होता है, जनरल कंपटीशन का, ठीक है ना। ऐसे कर कर के मिक्स करके आपसे को क्वेश्चन करवाया जाता है, ठीक है ना, ऐसे मिक्स करके क्वेश्चन आपको करवाया जाता है। चलिए तो आज का सेशन यहाँ तक ही था। वीडियो को सभी लोग क्या कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और thanks for watching for this session. ANM का क्लास कितना बीपीएससी का बैच शुरू करवाइए ना sir ji, Kajal Chaudhary. Crash course कब होगा? क्रैश कोर्स जल्दी लॉन्च होने वाला है, ठीक है ना। सबसे पहले तो एप्लीकेशन में काम लगा हुआ है, एप्लीकेशन में एक्चुअली काम करवाना है बहुत, मतलब उसमें जो है ना आप लोग का जो रैंक कार्ड आता है ना, पूरा एकदम शुरू से लास्ट तक का आप लोग रैंक कार्ड ये सब पूरा मॉडिफाई करवाया जा रहा है, ठीक है ना। तो वो सब थोड़ा भी टाइम लग रहा है, ठीक है। बाकी आप लोग बताइए कि नेक्स्ट जो चैप्टर होने जो है ना न्यूमेरिकल का किस चैप्टर का होने करवाया जाए। शाम को साढ़े छः बजे जरूर सब लोग लाइव रहना, जो है ना लॉगरिथम का क्लासेस के लिए। लॉग से एक क्वेश्चन आपको कंफर्म पांच नंबर पूछा जाएगा, ठीक है, लॉगरिथम से। चलिए तो सेशन को यहाँ पे क्या करते हैं, अच्छा तीस माइनस वन, यहाँ पे तुम लोग ये बोल रहा है यहाँ पे गलत सोल्व किया, तो तीस है तो वन हो जाएगा ना जी, तो तीन माइनस वन दो हो जाएगा, ठीक है ना, तीन माइनस वन। इतना तो कॉमन सेंस तुम लोग लगा सकते हो जी, इतना भी तुम लोग थोड़ा बहुत कॉमन सेंस लगा सकते हो कि यहाँ पे क्या होगा। बाय मिस्टेक कभी कभी लिखने का क्या लिखा क्या जाता है उतना, उतना तो तुम लोग समझ सकते हो। तीन माइनस वन दो बटा तीस, दो बटा तीस यानी पंद्रह दूनी तीस, ठीक है ना। चलिए सेशन को यहाँ पे एंड करते हैं, बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी लोग वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ अभी टेलीग्राम।